साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji, एक नई साखी के साथ स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने चैनल पर। आज की साखी का विषय है शब्दों का महत्व। चलिए सुनते हैं आज की ये साखी। साध संगत जी, एक संत जी अपने शिष्यों से वार्तालाप करते हुए बता रहे थे कि ईश्वर के द्वारा बनाई गई इस सृष्टि के कण कण में परमेश्वर का वास है। अतः प्रत्येक जीव के लिए हमें अपने मन में आदर और प्रेम का भाव रखना चाहिए। एक शिष्य ने इस बात को मन में बैठा लिया। कुछ दिनों के बाद वो शिष्य कहीं जा रहा था। उसने देखा कि सामने से एक हाथी आ रहा है। हाथी पर बैठा हुआ महावत चिल्ला रहा था, सामने से हट जाओ, ये हाथी पागल है, ये मेरे काबू में नहीं है। शिष्य ने ये बात सुनी, पर उसने सोचा कि मेरे गुरुजी ने कहा था कि सृष्टि के कण कण में परमेश्वर का वास है, अतः इस हाथी में भी परमेश्वर होगा, फिर मुझे कोई हानि कैसे पहुंच सकती है। ये सोचकर शिष्य ने महावत की दी गई चेतावनी पर ध्यान नहीं दिया। जब वह हाथी के निकट आया तो परमेश्वर का स्वरूप मानकर उस शिष्य ने हाथी को साष्टांग प्रणाम किया। हाथी भड़क गया। उसने शिष्य को सूंड में लपेटा और दूर फेंक दिया। शिष्य को बहुत चोट लगी। वो कर्राता हुआ संत के पास आया और बोला, गुरुजी, आपने जो बताया था वो सच नहीं है। यदि मुझ में भी वही ईश्वर है जो हाथी में है, तो उस हाथी ने मुझे फेंक क्यों दिया? संत ने हंसकर पूछा कि क्या हाथी अकेला था? शिष्य ने कहा, नहीं, उस पर महावत बैठा था और वो चिल्ला रहा था कि ये हाथी पागल है, इसके पास मत आओ। इस पर संत ने कहा, पगले, हाथी परमेश्वर का रूप था तो उस पर बैठा हुआ महावत भी तो परमेश्वर का रूप था। तुमने महावत रूपी परमेश्वर की बात नहीं मानी, इसीलिए तुम्हें हानि उठानी पड़ी। कहने का अभिप्राय ये है कि प्रत्येक धारणा और निहित विचार को विवेक बुद्धि से ग्रहण करना चाहिए। भक्ति या आदर भाव से ज्यों का त्यों पकड़ना सरलता नहीं, मूढ़ता होती है। शब्दों का अपना महत्व है, भावों का अपना महत्व। किसको कब और कितना महत्व देना है ये अपने विवेक से तय करें। ज्ञान और विवेक से ही चैतन्य होता है। विवेकहीन ज्ञान जड़ बोध मात्र है। साध संगत जी, एक गांव में एक बढ़ई रहता था। वो शरीर और दिमाग से बहुत मजबूत था। एक दिन उसे पास के गांव में एक अमीर आदमी ने फर्नीचर बनवाने के लिए अच्छे मेहताने पर अपने घर बुलाया। वहां के काम को ख़त्म करते समय शाम हो गई। उसने काम से मिले हुए पैसों की एक पोटली बनाकर बगल में दबा ली ताकि किसी लुटेरे को थैली दिखाई ना दे, और ठंड से बचने के लिए बढ़ई ने कंबल ओढ़ लिया। सुनसान रास्ते से वह चुपचाप अपने घर की ओर रवाना हुआ। थोड़ी दूर जाने के बाद अचानक उसे एक डाकू ने रोक लिया।
डाकू शरीर से तो बढ़ई से कमजोर ही था, लेकिन उसकी शारीरिक कमजोरी को उसकी बंदूक ने ढक रखा था, जिसके बल पर वो डाकू बढ़ई के सामने आ खड़ा हुआ। अब बढ़ई ने जब डाकू को सामने देखा तो उसके हाथों में बंदूक देखकर बढ़ई डर गया। लुटेरे ने बढ़ई की मानसिक दशा का आंकलन करके कहा, जो कुछ भी तुम्हारे पास है मुझे दे दो, नहीं तो मैं तुम्हें गोली मार दूंगा। ये सुनकर अन्य किसी की अपेक्षा ना रखते हुए भयभीत बढ़ई ने पोटली उस लुटेरे को थमा दी और बोला, ठीक है, ये रुपए तुम रख लो, मगर मैं घर पहुंचकर अपनी पत्नी को क्या कहूँगा? वो तो यही समझेगी कि मैंने ये पैसे जुए में या किसी व्यसन में उड़ा दिए होंगे। इसीलिए तुम एक काम करो, अपनी बंदूक की गोली से मेरी टोपी में एक छेद कर दो, ताकि मेरी पत्नी को लूट का यकीन हो जाए। लुटेरे ने बड़ी शान से बंदूक से गोली चलाकर टोपी में छेद कर दिया। अब लुटेरा जाने लगा तो बढ़ई दोबारा बोला, एक काम और कर दो, जिससे मेरी पत्नी को यकीन हो जाए कि लुटेरे के गैंग ने मिलकर मुझे लूटा है, वरना मेरी पत्नी मुझे कायर समझेगी। तुम मेरे कंबल में भी चार पांच छेद कर दो। अपने कृत्य पर मन ही मन प्रसन्न होते हुए उस डाकू लुटेरे ने खुशी खुशी कंबल में भी कई गोलियां चलाकर छेद कर दिए। इसके बाद बढ़ई ने अपना कोट भी निकाल दिया और बोला, इसमें भी छेद कर दो ताकि सभी गांव वालों को यकीन हो जाए कि मैंने बहुत संघर्ष किया था। इस पर लुटेरा बोला, बहुत हो गया, बस कर अब अब मेरी बंदूक में गोलियां भी खत्म हो गई हैं। ये सुनते ही बढ़ई आगे बढ़ा और उसने लुटेरे को दबोच लिया और बोला, मैं तो यही चाहता था, तुम्हारी ताकत सिर्फ ये बंदूक थी, अब ये खाली है, अब तुम्हारा जोर मुझ पर नहीं चल सकता, चुपचाप मेरी पोटली मुझे वापस कर दो। ये सुनते ही लुटेरा हैरान हो गया। कोई रास्ता ना देखकर उसने वो पोटली बढ़ई को वापस दे दी और अपनी जान बचाकर वहां से भागा। आज बढ़ई की ताकत तब काम आई जब उसने अपने दिमाग का, अपने विवेक का सही ढंग से इस्तेमाल किया। इसीलिए साध संगत जी कहते हैं कि मुश्किल हालातों में अपनी अकल का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करना चाहिए ताकि आप मुसीबतों से आसानी से निकल सको। अपने विवेक को जीवंत रखिए। हमारी विवेकहीनता हमारी दुर्बलता का कारण बन जाती है, जबकि हम अपने विवेक से मुश्किल से मुश्किल परिस्थितियों से भी बाहर आ सकते हैं। विवेक का आलोक हमारी सफलता के द्वार के दर्शन हमें कराता है और भगवान हनुमान जी इसी विवेक का सशक्त उदाहरण है। माता सीता की खोज के समय समुद्र लांघ कर लंका जाने से लेकर और लंका से वापसी तक हनुमान जी ने जिस विवेक का परिचय दिया वह निसंदेह अद्भुत है। लंका के दरबार में दशाशीष के सम्मुख भी जरा सा विचलित ना होना और पूंछ में लगी हुई आग से लंका को जलाने का अवसर खोज लेना, ये भगवान हनुमान जी का विवेक ही तो था। इसीलिए कठिन परिस्थितियों में करें विवेक का प्रयोग। एक दिन राजा अकबर के दरबार में जोरों का कोलाहल सुनाई दिया। सभी लोग बीरबल के खिलाफ नारे लगा रहे थे कि बीरबल पापी है, इसे दंड दो। अकबर ने भरी जनमत को बीरबल के खिलाफ देख आज्ञा दी कि बीरबल को फांसी पर चढ़ा दिया जाए। दिन तय हुआ। बीरबल ने अपनी अंतिम बात कहने की आज्ञा मांगी। आज्ञा मिलने पर बीरबल ने कहा कि मैंने सारी चीज़ें तो आपको बता दी, पर मोती बोने की कला मैं आपको नहीं सिखा पाया। अकबर ने कहा, सचमुच तुम मोती बोने की कला जानते हो? तो ठीक है, जब तक हम ये कला ना सीख लें तुम्हें जीने का मौका दिया जाता है। अब बीरबल ने कुछ विशेष महलों की ओर इशारा करते हुए कहा, महाराज इन्हें ढहा दिया जाए क्योंकि इस ज़मीन में उत्तम मोती पैदा हो सकते हैं। अब बीरबल के कहने पर वो महल ढहा दिए गए। ये महल बीरबल की झूठी शिकायत करने वाले दरबारियों के थे। वहां बीरबल ने जौ के बीज बो दिए। कुछ दिन के बाद बीरबल ने सभी को कहा, कल सुबह से पौधे मोती पैदा करेंगे। अगले दिन सभी आए। ओस की बूंदें जो कि जौ के पौधों पर मोतियों की तरह चमक रही थी। सभी लोग ये नज़ारा देखने के लिए वहां मौजूद थे। बीरबल ने मौजूद लोगों को कहा, अब आप लोगों में से जो भी निरपराधी दूध का धुला हो वो इन मोतियों को काट ले, लेकिन किसी ने एक भी अपराध किया होगा तो ये मोती पानी बनकर गिर जाएंगे। साध संगत जी, कोई आगे नहीं बढ़ा। तब अकबर को समझ में आ गया कि गलतियां तो सभी से होती हैं और अकबर ने बीरबल को मुक्त कर दिया। कहानी का सार केवल इतना ही है कि विवेक का प्रयोग करके इंसान कठिन से कठिन परिस्थिति से बाहर आ सकता है। साध संगत जी, संत तुका जी महाराज अपने शिष्यों के साथ भजन कीर्तन में मगन रहा करते थे। सभी के प्रति सद्भावना और शुभ चिंतन ही उनका धर्म था। एक बार उनके प्रति आस्था रखने वाले एक व्यक्ति ने अपनी दुकान का नाम गुरुदेव सैलून रख दिया। संत जी के एक दूसरे शिष्य रामचंद्र ने जब ये सुना तो उसे बहुत गुस्सा आया। संत जी के सामने ही वह बड़बड़ाते हुए बोला, गुरुजी ये तो आपका अपमान है, मैं उसके सैलून में आग लगा दूंगा। सैलून मालिक का नाम पांडुरंग था। साध संगत जी, संत जी ने मुस्कुराते हुए कहा, हनुमान ने लंका में आग इसीलिए लगाई थी कि रावण ने वहां सीता को छुपाया था। तुम सैलून में आग क्यों लगाओगे? पांडुरंग ने तो वहां किसी को नहीं छिपाया, वह तो लोगों की सेवा करके अपना पेट पालता है। वह सैलून तो उसका श्रम मंदिर है। तुम्हारे घर में शिशु हो तो तुम्हें पूरा अधिकार है कि तुम उसका नाम कुछ भी रखो, इसमें किसी को बुरा क्यों लगेगा? तुम्हारे पिता ने तुम्हारा नाम रामचंद्र रखा, किंतु इससे भगवान राम नाराज तो नहीं हुए। माता सीता या हनुमान जी ने भी ऐतराज नहीं किया, तो फिर तुम नाराज क्यों होते हो? संत की बात सुनकर रामचंद्र शिष्य की आंखों में पश्चाताप के आंसू आ गए। संत जी बोले, लो सारा मैल बह गया, अब कल रात हम सभी पांडुरंग के सैलून में कीर्तन करेंगे। अगले दिन सैलून में कीर्तन करने में सबसे आगे शिष्य रामचंद्र था। साध संगत जी, ये कहानी विवेक के महत्व को दिखाती है। यदि हम विवेक से सोच समझकर काम करेंगे तो हमसे कभी भी कोई गलत काम नहीं होगा। इसीलिए अपने और समाज दोनों के हित में विवेक का दामन कभी ना छोड़े। अगर आज की ये साखी आपको अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप सभी से फिर मुलाकात होगी नई साखी और नए विचारों के साथ। साथ संगत जी प्यार से कहना Dhan nirankar ji.